Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Bihar special school teacher eligibility test 2023 के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Bihar special school teacher eligibility test के फॉर्म फिल हो चुके हैं, जो कि 2023 में हुए थे, और इन्होंने बोला था कि ये जनवरी 2024 में आपका पेपर ले लेंगे। तो आज 26 जैन होने के बाद भी अभी तक भी कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है पेपर की, और अभी तक भी जो Admit Card हैं उनको लेके कोई अपडेट नहीं आई है। तो इसी संबंध में आज हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में कि कुछ दिखाने वाले हैं साथ में आपको, उससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो हमारा Bihar special school teacher eligibility test है वो फरवरी महीने में हो सकता है। तो चलिए देखते हैं कि बिहार में जो नीतीश सरकार है उसने क्या कहा है। जैसा कि आप ये देख रहे हो, यहाँ पे बताया गया कि नियोजित शिक्षकों की तैयारी तेज, कि नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए होने वाली सक्षमता परीक्षा को ले नियोजित शिक्षकों में बेचैनी बढ़ गई है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 के नियम 4 के परिप्रेक्ष्य में स्थानीय निकायों के सक्षमता परीक्षा को लेकर मार्गदर्शिका जारी की है। मार्गदर्शिका जारी होने के बाद से ही नियोजित शिक्षक परीक्षा की तैयारियों में जुटे हैं। जैसे आप देख सकते हो, यहाँ पे बताया गया कि जो विशिष्ट, जो बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 थी, तो उसको लेके इन्होंने अब मार्गदर्शिका जा, जो जारी कर दी है, और जो नियोजित शिक्षक हैं वो भी परीक्षा की तैयारी में जुट गए हैं। नियोजित शिक्षकों को सबसे ज़्यादा चिंता परीक्षा के बाद सफल होने पर 3 जिले के विकल्प को लेके है। एक ही स्थान पर कई वर्षों से शिक्षण कार्य कर रहे शिक्षक विकल्प को लेकर काफ़ी चिंतित है। ये बहुत सारे साथी ऐसा समझ रहे थे कि ये जो विशेष शिक्षकों को लेके है कि जो बिहार में special school teacher eligibility test होना उसको लेके है, बट ऐसा नहीं है। ये बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 की बात हो रही है। तो विशिष्ट का मतलब यहाँ पे विशेष शिक्षक नहीं है। विशिष्ट शिक्षक वो हैं जो पहले से ही बिहार सरकार में लगे हुए हैं, जो कि और उनको नियोजित शिक्षक अब उनके लिए पेपर लेने वाले हैं, जो सक्षमता परीक्षा है उनकी वो लेने वाले हैं।
और ये पहले से ही कॉन्ट्रैक्ट पे लगे हुए टीचर हैं, जो कि इनका डिपार्टमेंटल अब पेपर होगा और इसके बाद फिर इनकी जो सैलरी वगैरह है वो बढ़ाई जाएगी। जो भी इसको क्वालिफाई करेंगे वो ट्रांसफ़र करवा सकेंगे अपना और जो परमानेंट टीचर की तरह ही बेनिफिट ले सकेंगे। इसमें इन्होंने बताया कि कंप्यूटर बेस्ड होगी परीक्षा। सक्षमता परीक्षा कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन होगी। जारी मार्गदर्शिका के अनुसार परीक्षा बहुवैकल्पिक होगी। परीक्षा डेढ़ सौ अंकों की होगी, जिसमें कोई नेगेटिव मार्क्स नहीं होगा, तो इसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है। सभी प्रश्न एक अंक के होंगे। वही सामान्य श्रेणी के परीक्षार्थियों को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40% अंक लाना अनिवार्य है। आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने क्राइटेरिया 40% का रखा है जनरल कैटेगरी के लिए, जबकि पिछड़े वर्ग के लिए 36.5% और पिछड़ा वर्ग अनेक्जर वन के लिए चौंतीस प्रतिशत, अनुसूचित जाति व जनजाति के लिए बत्तीस प्रतिशत, महिला अभ्यर्थियों के लिए बत्तीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य है। तो आप देख सकते हो परसेंटेज जो रखा है बहुत ही कम रखा है, तो इसको सभी क्वालिफाई कर सकते हैं। और इसमें इन्होंने बताया कि एक से पंद्रह जनवरी तक होंगे आवेदन। विज्ञापन का प्रकाशन छब्बीस जनवरी को होगा, जबकि ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि एक से पंद्रह जनवरी निर्धारित की गई है। अभ्यर्थियों द्वारा पाँच से सोलह फरवरी तक Admit Card को Download करना है। Download admit card डीपीओ द्वारा वेतन भुगतान जारी भुगतान पंजी से सत्यापित कर भौतिक हस्ताक्षर के बाद छः से सोलह फरवरी तक अपलोड करना होगा। वहीं छब्बीस फरवरी से तेरह मार्च तक ऑनलाइन परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। तो आप देख सकते हो यहाँ पे इन्होंने बताया कि छब्बीस जनवरी से तेरह मार्च के बीच में परीक्षा होगी। तो ये उन शिक्षकों की परीक्षा होगी जिनके फॉर्म अब एक से पंद्रह फरवरी तक भरे जाएंगे। आप देख सकते हो जिन साथियों के पंद्रह फरवरी तक तो फॉर्म ही फिल होंगे, उसके बाद छब्बीस फरवरी से तेरह मार्च के बीच में इनका पेपर लेने का बताया गया। तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो Bihar special school teacher eligibility test है वो पंद्रह तारीख से पहले हो सकता है, क्योंकि पंद्रह तक इनके फॉर्म फिल होने हैं, तो पंद्रह तक की डेट उनके पास खाली है, तो पंद्रह तक वो आपका पेपर ज़रूर करवा सकते हैं। बट अभी अगर हम देखें तो अभी तीस जनवरी, जो तीस जनवरी की इन्होंने डेट दी थी कि बाईस से तीस जनवरी के बीच मिलेंगे, उसकी संभावना बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। तो तीस जनवरी तक आपका पेपर नहीं होने वाला है। आगे हम मान सकते हैं कि पंद्रह फरवरी तक आपका पेपर ज़रूर हो जाएगा।
और अगर हम और देखें तो इसमें बताया गया कि ऑनलाइन परीक्षा एक फरवरी से कर सकेंगे आवेदन। ये वही चीज़ें बताई गई हैं कि 26 जनवरी को विज्ञापन जारी होगा और आप 16 फरवरी तक अपने Admit Card Download कर सकते हैं और डेढ़ सौ अंकों की आपकी परीक्षा होगी, ढाई घंटे का समय मिलेगा आपको, कोई भी आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और तीन जिलों का देना होगा विकल्प, जो भी साथी चयनित होंगे तो उनको तीन जिलों का विकल्प देना होगा और उनके जो भी आसपास के ज़िले हैं तो उसी में उनका जो ज्वाइनिंग है वो करवा दी जाएगी। और साथ में टेस्ट में पास होंगे तभी गुरु जी की बढ़ेगी सैलरी। तो जो भी ये साथी थे इनकी सैलरी नहीं बढ़ रही थी क्योंकि ये कॉन्ट्रेक्चुअल थे, तो अब जैसे ही ये पेपर पास कर देंगे तो इनकी सैलरी भी बढ़ जाएगी। तो देख सकते हो आप, इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो आपके Admit Card हैं वो पाँच फरवरी तक आ जाएंगे और उसके बाद पंद्रह फरवरी तक आपका पेपर ज़रूर हो जाएगा। तो कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सभी साथी अपनी तैयारी पे जुटे रहें क्योंकि ज़्यादा लेट नहीं होगा आपका पेपर। आपका पेपर जैसा कि हमने बताया कि पंद्रह फरवरी तक ये ज़रूर ले लेंगे, तो पंद्रह फरवरी में ज़्यादा टाइम नहीं है और बहुत जल्द आपको आपके Admit Card भी देखने को मिल जाएंगे। तो इसमें बहुत सारे साथी ऐसे हैं जो सोच रहे हैं कि पेपर अभी नहीं होने वाला है, Admit Card क्यों नहीं आ रहे, तो उनको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसको एक आप एज ए मोटिवेशन ले सकते हो क्योंकि आपको थोड़ा और समय मिल गया। क्योंकि अगर हम देखें तो बिहार जो स्पेशल स्कूल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट है उसके लिए बहुत कम समय मिला था सभी साथियों को, क्योंकि इन्होंने एग्ज़ाम जो फॉर्म फिल करवाए थे उसके तुरंत बाद बोल दिया था कि एग्ज़ाम लेने का, परंतु अब इस कारण से थोड़ा डिले होने के कारण से आपको थोड़ा समय और मिल गया है जिससे आप अपनी तैयारी को और दुरुस्त कर सकते हैं। बाकी जैसे ही Admit Card आ जाएंगे तो तुरंत आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। ये छोटा सा हिंट मिला था हमें जिसकी वजह से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारा पेपर पंद्रह फेब तक हो सकता है, इसलिए हमने सोचा कि आप सभी के साथ ये वीडियो शेयर किया जाए। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.